हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं लाजपत नगर मार्केट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी कुलदीप कुमार साहब। हम उनसे जानेंगे कि व्यापार इस Weekend Curfew के बाद व्यापार पर कितना असर पड़ेगा। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABP NEWS पे। सबसे पहला सवाल सर हमारा यही रहेगा कि पहले ऑड इवन आया था, जिसके बाद हफ्ते में किसी व्यापारी की दुकान दो या तीन दिन के लिए ही खुल रही थी, लेकिन अब Weekend Curfew, उसमें सैटरडे संडे पूरी तरीके से दुकान बंद रहेगी। तो कैसे देख रहे हैं Delhi सरकार के इस फैसले को?
देखिए, Delhi सरकार का ये फैसला ठीक नहीं है। व्यापार ऑड इवन से 50% आ गया था और अब इस फैसले से जो व्यापार है वो 10% ही आएगा। खर्चा दुकानदार को पूरा देना पड़ेगा और इनकम जो है उसकी वो 10% हो जाएगी। स्टाफ की सैलरी निकालना है, बिजली के बिल निकालना, बाकी सारे काम निकालना, वो बहुत मुश्किल हो जाएगा व्यापारियों के लिए। सरकार को इस बारे में थोड़ा सा ठीक निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि व्यापार है तभी रेवेन्यू आएगा, तभी लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों के घर के चूल्हे जलेंगे। तो इसलिए सरकार को इस फैसले पे गौर करना चाहिए। वीकेंड पे कर्फ्यू लगा दे, बाकी दिन फिर नॉर्मल डेज पे दुकानें खुलें, इससे भीड़ भाड़ भी बढ़ जाएगी, मार्केट में रश भी नहीं होगा। दो दिन दुकान खुलने से मार्केट में रश भी बढ़ जाएगा, लोगों को अपनी ज़रूरी सामान लेने के लिए फिर एक साथ बाजार में आना पड़ेगा, तो इससे दिक्कत होगी होगी, इससे कोरोना कंट्रोल नहीं होगा।
अ, सर, Weekend Curfew की अगर बात करें तो जो नौकरी पेशा लोग हैं उन्हें सिर्फ शनिवार और रविवार का ही वक्त मिलता था खरीदारी करने के लिए, लेकिन अब वो घर से भी नहीं निकल सकते हैं और मार्केट की दुकानें भी जो हैं वो बंद रहेंगी, तो इससे कितना असर पड़ेगा आपके business पर?
मैंने यही आपसे बताया कि 10% बाजार रह जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की छुट्टी वीकेंड्स पे होती है, वीकेंड्स पे वो बाज़ार नहीं आ पाएंगे। बाकी दिनों के अंदर बाज़ार 8 बजे तक ही है, 8 बजे तक वो अपने काम से घर आते हैं, अपने डेली रूटीन के काम करते हैं, तो मार्केट आने का उनके पास समय नहीं होगा। तो इस, इसी वजह से ये जो मार्केट है वो 10% पे आ जाएगी, व्यापार 10% रह जाएगा।
अ, दिल-, शा-, Delhi में शादियों का सीज़न भी आने वाला है, तेरह चौदह जनवरी के बाद शादियां होने वाली हैं। लाजपत नगर बहुत, अ, काफ़ी जाना जाता है शादियों की मार्केटिंग के लिए, लेकिन अब स-, सरकार की लगातार सख्त पाबंदियों के बाद शादी का जो सीज़न है वो उस पर कितना असर पड़ेगा?
शादियों का सीज़न बिल्कुल, अ, ख़त्म हो गया है, क्योंकि कोरोना प्रोटोकॉल के तहत अब आप 15 से 20 लोगों को ही शादी में बुला सकते हैं। मेरा खुद का कपड़े का काम है, डिज़ाइनर्स फैब्रिक्स का काम है, लोग बिल्कुल इस समय परचेजिंग पे नहीं आ रहे हैं। सबने अपनी शादियां या तो कैंसिल कर दी हैं या घर में करने की वजह से उन्होंने शॉपिंग बंद कर दी है। तो हाँ, मैं एक सबसे पहले अपने से ही आइडिया लगा लेता हूँ कि भाई मेरा काम 10% रह गया और बाकी लोगों से भी जो बात होती है वो 10% काम रह गया, क्योंकि शादियां अब होंगी नहीं, होंगी तो 10 से 20 लोगों में होंगी, तो अब लोग उसमें खर्चा करेंगे नहीं, तो इसी वजह से टोटल काम ख़त्म हो जाएगा। सिर्फ एसेंशियल गुड का काम ही बचेगा, बाकी सब काम ख़त्म है।
यानी कुल मिलाकर के जनरल सेक्रेटरी का कहना है कि जो धंधा है उनका वो सिर्फ 10 परसेंट पर आ चुका है। सरकार को चाहिए कि थोड़ी सी पाबंदियों में थोड़ा सा सख्ती में नरमी लेकर के आएँ, ताकि आने वाले दिनों में जो कारोबार से जुड़े लोग हैं, जो कर्मचारी हैं, लेबर हैं, उनके, उनको भी घर चलाने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। Ahmed Bilal, ABP news, Delhi.
ABP news Aapko Rakhe आगे।